Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, आज मैं बाधा दौड़ यानी Hurdle race के बारे में बता रही हूँ। दोस्तों, इसमें वही पॉइंट बताऊंगी जो आपके एग्जाम्स में हंड्रेड परसेंट आते हैं। फालतू टाइम वेस्ट करने से कोई फायदा नहीं है, वही चीजें पढ़िए जो एग्जैक्ट हो, जो आने की हंड्रेड परसेंट संभावना हो। तो दोस्तों, यदि आप Physical Education के competitive exams TGT, PGT, KVS, NVS, LT का प्रिपरेशन सिलेबस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियोज सिलेबस के अकॉर्डिंग हैं। उन सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपनी प्रिपरेशन को बेहतरीन बना सकते हैं। एंड दोस्तों, डेली बेसिस पे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सीरीज दिए जा रहे हैं, उसका प्रैक्टिस करना न भूलिएगा। तो दोस्तों, चलिए चलते हैं आज के टॉपिक, जानते हैं बाधा दौड़ क्या है और इसकी मेजरमेंट्स क्या होती है। तो दोस्तों, ये दौड़े Hurdle race वो होती है जो बीच बीच में बाधाएं रखी जाती हैं कुछ कुछ दूरी पर। तो ये बाधाएं कितनी कितनी दूरी की होती हैं, तो ये चार प्रकार की दूरियों को होती हैं। जैसे कि एक सौ दस मीटर पुरुष के लिए होता है एंड सौ मीटर महिला के लिए एंड चार सौ मीटर पुरुष के लिए एंड चार सौ मीटर महिला के लिए होती हैं। इन चारों प्रकार की दौड़ों के लिए सभी बाधाओं की संख्या, सभी में बाधाओं की संख्या दस रखी जाती है। दस दस बाधाएं सभी में रखी जाती हैं। एंड प्रत्येक बाधा की चौड़ाई एक सौ बीस सेंटीमीटर होती है। एंड बाधाओं का भार दस केजी होता है और उनके पैर सत्तर सेंटीमीटर लंबा यानी ऊंचा होता है। हर्डल के ऊपरी पट्टी का रंग काला और सफेद होता है एंड उसकी लंबाई पच्चीस दशमलव पाँच सेंटीमीटर होती है। एंड दोस्तों, जिसमें कम से कम तीन दशमलव छह से चार दशमलव छह केजी के वजन से बीचों बीच टकराने पर ही हर्डल गिरेगी। अब जानते हैं इन चारों बाधा दौड़ों की दूरी और उसके ऊंचाई, उसके प्रथम बाधा का स्टार्टिंग लाइन से दूरी एंड एक बाधा से दूसरे बाधा की दूरी एंड अंतिम बाधा की फिनिश लाइन की दूरी के बारे में जानते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले बात करेंगे एक सौ दस मीटर पुरुष की बाधा की ऊंचाई कितनी होती है, one point six seven metre. And सौ मीटर महिला बाधा दौड़ की बाधा की ऊंचाई कितनी होती है, zero point eight four metre. And चार सौ मीटर पुरुष बाधा दौड़ की ऊंचाई कितनी होती है, zero point nine one four metre. And चार सौ मीटर महिला बाधा दौड़ की ऊंचाई कितनी होती है, बाधा की ऊंचाई कितनी होती है, zero point seven six two metre. And दोस्तों, अब बात करेंगे प्रथम बाधा स्टार्टिंग लाइन से कितनी दूरी पर होती है, यानी स्टार्टिंग लाइन से प्रथम बाधा कितनी दूरी पर होती है। तो 110 मीटर पुरुष के लिए स्टार्टिंग लाइन से प्रथम बाधा तेरह दशमलव सात दो मीटर होती है एंड 100 मीटर महिला के लिए 13 मीटर होती है एंड 400 मीटर पुरुष के लिए 45 और महिला के लिए भी 45 होती है। अब बात करेंगे एक बाधा से दूसरे बाधा के बीच की दूरी, यानी बाधाओं के बीच की दूरी आपस में क्या होती है। तो 110 मीटर पुरुष के लिए 9.14 मीटर एंड 100 मीटर महिला के लिए 8.50 मीटर एंड 400 मीटर पुरुष के लिए 35 मीटर एंड 400 मीटर महिला के लिए 35 मीटर, ठीक है। एंड अब बात करेंगे अंतिम बाधा से फिनिश लाइन की दूरी। तो अंतिम बाधा से फिनिश लाइन की दूरी 110 मीटर पुरुष के लिए 14.02 मीटर एंड 100 मीटर महिला के लिए 10.50 मीटर एंड 400 मीटर पुरुष एंड महिला दोनों के लिए 40-40 मीटर होता है। एंड दोस्तों अब बात करेंगे इसके कुछ इम्पोर्टेंट रूल्स की। दोस्तों इसमें स्टार्ट में क्राउच स्टार्ट लिया जाता है। एंड दोस्तों क्राउच स्टार्ट में होता क्या है, इसे सिटिंग स्टार्ट भी बोला जाता है। इसमें क्राउच स्टार्ट के अंतर्गत दोस्तों सभी स्प्रिंट दौड़ें 100, 200, 400 मीटर दौड़ें एंड चार गुणे सौ मीटर और चार गुणे चार सौ metre relay race and hurdle race में स्टार्ट क्राउच स्टार्ट यानी सिटिंग स्टार्ट लिया जाता है। इसके अंतर्गत तीन कमांड दिए जाते हैं, on your marks, set and go. तो दोस्तों एंड इसके कुछ विशेष रूल्स हैं, जैसे कि रनर को सारे हर्डल को पार करना जरूरी होता है एंड यदि हर्डल को जानबूझकर गिराया जाता है तो जानबूझकर गिराने पर डिस्क्वालीफाई हो जाता है। एंड रनर यदि अचानक से हर्डल पे पांव रनर का लग जाता है एंड ठोकर लग जाता है या हर्डल के ऊपर से लग जाता है तो उसे डिस्क्वालीफाई नहीं माना जाता है। एंड दोस्तों यदि रनर का पाँव यानी पैर आगे की तरफ को नीचे से नहीं निकलना चाहिए, जिस समय वो अपना जंप कंप्लीट यानी क्लियर कर रहा होता है उस समय पैर आगे की तरफ से होकर के अंदर नहीं घुसना चाहिए, ऐसा होने पर डिस्क्वालीफाई हो जाएगा। एंड दोस्तों रनर को पूरी लेन अपने ही पूरी जो रन होता है पूरी दौड़ अपनी ही ले, लेन में दौड़नी होती है, दूसरे लेन में दौड़ने पर उसे डिस्क्वालीफाई कर दिया जाता है। तो दोस्तों ये था Hurdle race के बारे में। दोस्तों जैसा कि जितना मैंने इसमें बताया है, इससे बाहर आपके एग्जाम्स में कोई भी क्वेश्चंस नहीं आ सकता। इतना ही आप नोट्स बना लेंगे तो एक से दो क्वेश्चन हर बार Hurdle race से हंड्रेड परसेंट आता है। कोई भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर आप उठा के देख लीजिए। तो दोस्तों I hope कि ये वीडियो आपको समझ में आया होगा। दोस्तों वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया कीजिए दोस्तों, जिससे मुझे एक नया मोटिवेशन मिलता रहे, जिससे मैं आपके लिए डेली बेसिस पे वीडियोज बनाती रहूं। एंड दोस्तों पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो मैं नया वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।